वेलकम गाइस तो आज आप लोगों के सामने मैं लेकर आया हूँ एक स्कैम स्टोरी जो India A I credit cash loan application से रिलेटेड है। काफ़ी बंदे आप लोगों को बताएँगे कि ये एप्लीकेशन अच्छा है, ये है, वो है, लेकिन कोई आप लोगों को ये नहीं बताते हैं कि इस एप्लीकेशन पे क्या क्या दिक्कतें लोगों को आ रहा है, लोगों को कैसी कैसी प्रॉब्लम्स की सामना करना पड़ा है इस एप्लीकेशन पे, ठीक है। तो आज मैं आप लोगों को एक स्कैम स्टोरी बताऊंगा जो एक बंदे की स्टोरी है जिसने इस एप्लीकेशन से लोन के लिए अप्लाई किया था। मैं उस बंदे की नाम नहीं बता सकता क्योंकि उस बंदे ने मुझे स्ट्रिक्टली रिक्वेस्ट किया है कि भाई मेरा नाम मत बताना, क्योंकि उस बंदे की सारी डिटेल्स इस एप्लीकेशन वालों के पास है। अगर मैं उस बंदे की नाम बता दूँ तो हो सकता है उस बंदे को फ्यूचर में और भी ज़्यादा प्रॉब्लम आए। तो सीधा मैं आता हूँ पॉइंट पे, आप लोगों को टाइम मतलब बहुत ही आप लोगों की यूज़फुल है, तो वेस्ट नहीं करते हैं आप लोगों की टाइम, और मैं सीधा आप लोगों को बताता हूँ स्टोरी। तो बात ऐसा हुआ कि एक बंदा है जो कि ट्वेंटी फोर इयर्स का है और वो सैलरीड बंदा है, मतलब वो सैलरी आता है उसको, वो जॉब करता है। उस बंदे ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पे लोन के लिए अप्लाई किया। अभी उस बंदे की क्रेडिट स्कोर वगैरह अच्छा था और उसके पास सैलरी भी था, सैलरी स्लिप भी था, मतलब उसके पास इनकम प्रूफ था। तो उस बंदे को इस एप्लीकेशन वालों ने बताया कि हाँ भाई आपकी तो क्रेडिट स्कोर वगैरह बहुत ही अच्छा है, तो आपको हम लोग अप टू फोर लाख तक लोन दे देंगे, ठीक है। तो इस एप्लीकेशन वालों ने बताया कि फोर लाख का लोन आपको मिलेंगे। तो उस बंदे को भी बहुत अच्छा लगा कि हाँ भाई मुझे फोर लाख का लोन मिल रहा है और फोर लाख के लोन अगर मुझे मिल जाता है तो काफ़ी सारा प्रॉब्लम्स मेरा सॉल्व हो सकता है। तो उस बंदे ने भी बिना कुछ सोचे समझे अप्लाई कर दिया, उसको फोर लाख का लोन अप्रूव भी हो गया। उसके बाद ये एप्लीकेशन वाले क्या बताया कि भाई आपको तो हम लोग लोन दे देंगे, लेकिन आपको एक छोटा सा काम करना है, आपको फाइव परसेंट आपकी जो लोन अमाउंट है उसे हम लोगों को एडवांस पे करना है। तो उस बंदे ने भी फोर लाख की फाइव परसेंट पकड़ लो अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास, और कुछ प्रोसेसिंग फीस, मेंबरशिप फीस ये भी होता है, तो वो सारी चीज़ें ऑलमोस्ट ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास उस बंदे ने ये एप्लीकेशन वाले को पेमेंट कर दिया। और उसके बाद ये एप्लीकेशन वाले अभी फिफ्टीन से ट्वेंटी डेज हो गया और उस बंदे को कुछ कांटेक्ट ही नहीं किया, उसको लोन भी नहीं दिया। और जब ये बंदा बोलते हैं कि मेरा जो एडवांस पेमेंट है उसे मुझे रिटर्न चाहिए, तो ये एप्लीकेशन वाले बोलते हैं कि भाई आपके अकाउंट तो फ़िलहाल लॉक्ड हो गया है, अनलॉक करने के लिए आपको फिर से फोर थाउजेंड रुपीज़ पे करना पड़ेगा। तो अभी बताओ भाई, बंदा तो आया था यहाँ से लोन लेने के लिए, लेकिन अभी बंदा खुद से ही पैसा दे बैठा, ठीक है। तो उस बंदे को अभी तक, आज तक इस एप्लीकेशन से जो उसने एडवांस पेमेंट किया था उसे रिफंड नहीं मिला है और उस बंदे ने अपनी जो भी होप है ना उसे ऑलरेडी छोड़ दिया है कि हाँ भाई मुझे तो पैसा नहीं मिलने वाला। तो उस बंदे के साथ स्कैम हो गया, उस बंदे ने इस एप्लीकेशन के अगेंस्ट कंप्लेन भी किया है, लेकिन अभी तक उसका पैसे का कोई अता पता नहीं है। तो गाइस ये तो बस एक एग्जाम्पल है एक बंदे की, ऐसे हज़ारों बंदे की कहानी मुझे पता है, हज़ारों बंदे मुझे मैसेज करते हैं, हज़ारों बंदे मुझे बोलते हैं अपनी स्टोरी कि मेरे साथ या ये हुआ है, मेरे साथ ये हुआ है, मेरे साथ इस एप्लीकेशन ने ऐसा किया, मेरे साथ ऐसा किया। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स है। मैंने जो बताया ये आप लोगों को बस एक कहानी है। अगर आप लोगों को और भी ऐसी कहानी सुनना है, लोगों के साथ क्या-क्या हुआ है उसके बारे में आप लोगों को जानना है, तो कमेंट पे ज़रूर बताओ। मैं इस वीडियो का पार्ट टू भी आप लोगों के लिए ज़रूर लाऊंगा अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो, ठीक है। और अगर आप लोग स्मार्ट बंदे हो, आप लोग ये कहानी सुन के ही आप लोगों को पता चल गया होगा कि ये एप्लीकेशन कैसा है, आपके साथ क्या हो सकता है। अभी दूसरे की प्रॉब्लम सुनने का फ़ायदा यही है कि हम लोग फ्री में हम लोगों को नॉलेज मिल जाता है, हम लोगों को खुद से एक्सपीरियंस करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। अभी एक जो नॉर्मल बंदा है उसको इस एप्लीकेशन पे अप्लाई करके अपनी पैसा गंवाने के बाद पता चलेगा कि ये एप्लीकेशन कैसा है। लेकिन अगर आपको रेडीमेड स्टोरीज ही पता चल जाए लोगों को क्या-क्या हो रहा है, तो आप लोग दूसरे बंदे की गलतियों से सीख सकते हो। मेरा इनिशिएटिव यही है इस वीडियो को बनाने का कि आप लोग भी थोड़ा अवेयरनेस अपने आप में लाओ और किसी भी एप्लीकेशन पे इंस्टॉल करने से, लोन कर अप्लाई करने से पहले आप लोग उस एप्लीकेशन के बारे में थोड़ा बहुत अच्छे से रिसर्च करो। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और भी ऐसी अगर आप लोग इंसिडेंट जानना चाहते हो कि लोगों के साथ क्या-क्या हुआ है तो कमेंट पे ज़रूर बताओ। आज की वीडियो में इतना ही था गाइस, फिर मिलता है एक नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye guys, love you guys.